Good morning to all of you in today's lecture of Agitator Selection criteria in chemical plants. आज बेसिकली हम ये समझेंगे कि एजिटेटर का सिलेक्शन हम किस बेसिस पे करते हैं, कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमको पता होना ज़रूरी रहता है एंड वेरियस अदर थिंग्स। मेरा ये जो लेक्चर है उसके PDF का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जिसको भी ये डाउनलोड करना है वहाँ पे जाके इजीली डाउनलोड कर सकता है। सबसे पहले हमको ये पता है कि केमिकल इंडस्ट्रीज़ में अलग-अलग तरीके के केमिकल रिएक्शंस करवाए जाते हैं, जिसमें डिफरेंट तरीके की प्रोसेस कंडीशंस हमको मेंटेन करनी रहती है। इसमें अलग-अलग तरीके के रॉ मटेरियल्स भी चार्ज किए जाते हैं, कोई सॉलिड होता है, कोई लिक्विड होता है, तो कोई आपका गैस होता है। अब उन सबको हमको प्रॉपर तरीके से मिक्स करके अपने रिएक्शंस को कंप्लीट करवाना है। तो ये जो अलग-अलग तरीके के फेज बेसिकली एक दूसरे के साथ में हम मिक्स करते हैं, उनकी प्रॉपर तरीके से मिक्सिंग हो जाए, इसकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है आपकी एजिटेटर की। सो एजिटेटर पहला तो होमोजेनियस मिक्सिंग करता है जो भी मेरे इनपुट्स हैं रॉ मटेरियल्स उनकी। सेकंड, ये आपका हीट और मास ट्रांसफ़र दोनों के रेट्स को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव करता है। अगर कोई आपने ऐसा मटेरियल चार्ज किया है जिसके अंदर सॉलिड है और वो आपका हो सकता है लम्प्स के फॉर्म में हो, तो ये उसको ब्रेक करने में भी हमारी हेल्प करता है। अगर कोई ऐसा मटेरियल है, मान लीजिए कोई ऐसा हैवी मटेरियल है जो चार्ज करते ही बॉटम पे सेटल हो जाए, तो ये एजिटेटर उसको भी सस्पेंडेड फॉर्म में रखने के लिए आपकी हेल्प करता है, ताकि वो प्रॉपर तरीके से रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर पाए। After that liquid gas reactions में एजिटेटर का रोल काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल हो जाता है एंड वॉल से लेके पूरा अंदर तक, एजिटेटर के सेंटर तक पूरा एक यूनिफॉर्म टेम्परेचर मिले, ये भी आपका इंश्योर करता है एजिटेटर, because mixing की वजह से प्रॉपर तरीके से आपका मटेरियल मिक्स होगा तो आपको यूनिफॉर्म टेम्परेचर मिलता है। सो एजिटेटर अगर देखा जाए तो बिल्कुल बैकबोन है किसी भी केमिकल रिएक्शन की। नेक्स्ट, अब आपके दिमाग में ये आ रहा होगा how to choose a right agitator. भाई आप ये डिसाइड कैसे करोगे कि कौन सा एजिटेटर आपको यूज करना है? तो इसके लिए काफ़ी सारी पॉइंट्स हैं जो आपको माइंड में रखने हैं। सबसे पहला पॉइंट आता है आपकी प्रोसेस कंडीशंस कैसी हैं। मींस प्रोसेस कंडीशंस में आएगा आपका लाइक सिंगल फेज आपका ट्रांसफ़र है या फिर मल्टी फेज ट्रांसफ़र है। मतलब आपको सिंगल फेज उसके अंदर हैंडल करना है या फिर आपको मल्टी फेज वहाँ पे हैंडल करना है। सेकेंड वन आपका आता है विस्कोसिटी मटेरियल्स की जो आपको हैंडल करनी है। मीन्स जब आपने रॉ मटेरियल्स चार्ज किए उस टाइम आपकी विस्कोसिटी कितनी है, एंड कहीं ऐसा तो नहीं है कि इन प्रोसेस कंडीशंस, मीन्स जैसे जैसे आपका प्रोसेस आगे की तरफ पार्टिसिपेट बढ़ता चला जाता है कि आपकी विस्कोसिटी इंक्रीज होती चली जाए, मीन्स कुछ एबनॉर्मल कंडीशन ना आए। तो आपको विस्कोसिटीज़ का प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए कि आपकी कौन सी प्रोसेस कंडीशंस में आपकी विस्कोसिटी कितनी रहने वाली है। एजिटेटर सेलेक्ट करते टाइम ये सबसे क्रिटिकल रोल प्ले करता है। थर्ड वन, आपका किस तरीके की रिएक्शंस आप उसमें बेसिकली करवाना चाहते हैं। लाइक like, अगर आपका नॉर्मल मिक्सिंग है, एक वो हो गया। सेकंड हो गया आप उसमें क्रिस्टलाइजेशन करवा रहे हैं, आपको जस्ट प्रोसेस से नॉर्मल हीट रिमूवल करवाना है, या फिर आपको इमल्सिफिकेशन करवाना है, या फिर कोई ऐसा सॉलिड है जो नीचे सेटल हो रहा है, आपको उसको सस्पेंडेड फॉर्म में लेके आना है। तो आपको अपनी प्रोसेस कंडीशंस का प्रॉपर तरीके से आइडिया होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी रहता है। नेक्स्ट, कितने टाइम तक आपको एजिटेटर को ऑपरेट करना है, क्या बैच साइज है जो आप उसमें लेने वाले हैं, जो भी केमिकल्स आप उसमें चार्ज करने वाले हैं उनका नेचर कैसा है, एसिडिक है, बेसिक है, उस तो इन सारी चीज़ों के बेसिस पे बेसिकली हम एजिटेटर का आपका सिलेक्शन करते हैं। एक बार आपने अपना एजिटेटर सेलेक्ट कर लिया, आफ्टर that आपको ये देखना है कि आपका एजिटेटर एक ऑप्टिमम परफॉर्मेंस दे। मीन्स आपका एजिटेटर आपने सेलेक्ट किया है तो उसको रोटेट करने के लिए आपको पावर देनी पड़ेगी। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि आपका जो फाइनेंशियल एक्सपेंस है किसी भी चीज़ पे, मीन्स पावर कंजम्पशन मीन्स पैसा, because power आपको अच्छे खासे प्राइस में पड़ती है, तो हमें ये ध्यान देना है कि एजिटेटर आपको ऑप्टिमाइज्ड पावर ले जिससे आपका काम भी चल जाए और पावर कंजम्पशन भी कम रहे। अब अगर आप एजिटेटर के पावर कंजम्पशन की बात करेंगे तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आपका डी बाई टी रेशियो के, जहां पे आपका डी होता है एजिटेटर का डाया डिवाइड बाई टी होता है आपका टैंक डाया। मीन्स हमको ये ध्यान देना है कि ये ऑप्टिमम रेशियो हमको लेना है ताकि हमारा पावर कंजम्पशन मिनिमम रहे। इसके साथ में कुछ और चीज़ें रहती हैं जो हमें दिमाग में रखनी है, लाइक आपका क्या वेलोसिटी है जिससे मटेरियल को रोटेट करना है, क्या पंपिंग रेट है जो मेरे को मटेरियल को देना है, then कितना आरपीएम की मेरे को ज़रूरत है मेरे प्रोसेस रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से। इन सारी चीज़ों के हिसाब से मेरे को अपना पावर कंजम्पशन भी ऑप्टिमाइज करना है। Third one is mechanical design. कोई भी एजिटेटर जब डिज़ाइन किया जाता है तो आपको ये ध्यान देना है कि वो एजिटेटर आपको लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस दे। इसमें काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं, लाइक आपकी ब्लेड्स का एंगल कितना है, ब्लेड्स की थिकनेस कितनी होनी चाहिए, आपके शाफ्ट का डाया कितना होना चाहिए, कौन से एमओसी का बना हुआ होना चाहिए, ब्लेड्स कितने एंगल पे होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें काफ़ी क्रिटिकल रोल प्ले करती हैं, because जब भी आपका एजिटेटर लगता है तो आपके एजिटेटर के ऊपर अलग अलग तरीके की ड्राइविंग फोर्सेस काम करती हैं, जिसमें आपका टॉर्क होता है, बेंडिंग मोमेंट होता है, एक्सियल लोड एंड थ्रस्ट होता है। अदरवाइज प्रॉब्लम क्या होगा कि जैसे ही आप एजिटेटर अपना कुछ महीने चलाएंगे उसके बाद में आपके एजिटेटर खराब हो जाएगा या फिर फ्रीक्वेंट सील लीकेजेस आएंगे। तो ऐसी किसी भी चीज़ से बचने के लिए आपको प्रॉपर मैकेनिकल एक्सपर्ट की एडवाइस लेनी चाहिए, जिससे जो आपका एजिटेटर हो वो प्रॉपर तरीके से आपको डिज़ाइन करके मिले, ताकि आपके प्रोसेस में आने वाले जो ब्रेकडाउन्स हैं वो बिल्कुल मिनिमाइज हो जाएं और आपको एक्सीलेंट परफॉर्मेंस मिलता रहे। अगर हम Types of agitator की बात करते हैं तो इसमें सबसे पहला होता है Anchor type agitator, जो आप में मोस्ट ऑफ the लोगों ने देखा होगा। इसका बेसिकली यूज वहां पे किया जाता है जहां पे हमको क्रिस्टलाइजेशन करवाना रहता है, वहां पे इसका ज़्यादा से ज़्यादा यूज देखने को मिलता है। इसके केस में जो आरपीएम होते हैं वो आपको काफ़ी कम मिलते हैं। अगर हम बात करते हैं इसके डायमीटर की, तो ये जो भी आपका टैंक डायमीटर है उसका near about 95% of internal tank dia ये होता है। ये आपका बिल्कुल वॉल से सटा हुआ रहता है, थोड़ा ही क्लियरेंस रहता है, जिसकी वजह से ये आपका हीट ट्रांसफ़र, हीट एक्सचेंज काफ़ी अच्छा करवाता है। इसके केस में आपको हैवी मोटर की ज़रूरत पड़ती है, जिसकी वजह से आपका जो पावर कंजम्पशन है वो हमेशा ज़्यादा होता है। इसको स्लरी और स्टिकी फ्लूइड्स के केस में काफ़ी ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। नेक्स्ट होता है आपका paddle type agitator. ये paddle type agitator आपका काफ़ी सिंपल एजिटेटर रहता है, ये बाजू पे आप देख सकते हैं। इसका बेसिकली यूज़ किया जाता है आपका स्लो सेटलिंग और हाई विस्कस फ्लूइड्स को जस्ट मूव कराने के लिए। इसका जो डिज़ाइन है वो वेरी होता रहता है डिपेंडिंग अपॉन your requirement. इससे आप टैंक के बॉटम तक भी एजिटेट कर सकते हो एंड इसका जो साइज रहता है वो 50 टू 80% ऑफ आपके टैंक डाया होता है। नेक्स्ट सबसे ज़्यादा यूज में आने वाला होता है आपका टरबाइन एजिटेटर या फिर pitch blade type of agitator. इसका जो डाया होता है वो 30 to 50% of tank dia होता है। It is preferred for liquid and gas reactions, even solid liquid, solid solid, आप सॉलिड लिक्विड रिएक्शंस में भी इसको काफ़ी ज़्यादा हम प्रेफर करते हैं। ये जो ऑपरेट करता है, it operates at a low speed. Liquid gas का जहाँ पे भी रिएक्शंस होता है वहाँ पे this turbine type of agitator is very much preferred. ये आपका अलग-अलग तरीके के एंगल्स में इसकी ब्लेड आप कर सकते हैं। 45 डिग्री पिच ब्लेड्स काफ़ी ज़्यादा प्रेफर की जाती हैं केमिकल इंडस्ट्रीज में, because इस 45 डिग्री जब आप एंगल पे कर देते हैं तो उस पर लगने वाला जो एजिटेटर पे लगने वाला फोर्स होता है वो काफ़ी कम हो जाता है। लिक्विड की वजह से जो फोर्सेस लगते हैं वो आपके काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस्ड हो जाते हैं, जिसकी वजह से पावर कंजम्पशन भी आपका कम होता है। लास्ट नेक्स्ट वन हम बात करते हैं प्रोपेलर टाइप ऑफ एजिटेटर। इसको ये बेसिकली एक्सेल मूवमेंट देने के काम में आता है। इसके केस में आपको टर्बुलेंस काफ़ी कम मिलेगा और इसके केस में पावर कंजम्पशन भी आपको काफ़ी कम मिलता है। It is used for mixing of medium viscosity fluids only.
नेक्स्ट वन हम बात करते हैं आपका हेलिकल टाइप ऑफ एजिटेटर। काफ़ी सारे लोगों ने ये एजिटेटर देखा ही नहीं होगा, बिकॉज ये जो एजिटेटर रहता है ये बेसिकली आपको जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपके हाईली विस्कस फ्लूइड्स होते हैं, लाइक आई डोंट नो कितने लोगों को ये आइडिया है कि जो आपकी फाइबर इंडस्ट्रीज रहती हैं उनमें जो विस्कोसिटी होती है मटेरियल की जो आप हैंडल करते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है। तो बेसिकली पॉलीमर इंडस्ट्रीज़ में आपको इस तरीके के एजिटेटर देखने को मिलेंगे। इसके शेप की वजह से ही, ये जो हेलिक्स जैसा शेप है इसकी वजह से ही हम इसको हेलिकल टाइप ऑफ एजिटेटर के नाम से जानते हैं। इसकी डिज़ाइन की वजह से, जो इसकी वजह से होने वाली मिक्सिंग रहती है वो काफ़ी ज़्यादा विगरस मिक्सिंग होती है और इसको यूज़ वहीं पे किया जाता है जहाँ पे विस्कोसिटी काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, लाइक आपका हनी जैसा होता है उस तरीके के मटेरियल में, और ये आपको देखने को मिलेगा आपका पॉलीमर इंडस्ट्रीज में। सो होप आपको आज का मेरा लेक्चर अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट लेक्चर में I will be back with a new topic. Till then good bye and have a nice day.